हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका स्वामी जी यूट्यूब चैनल पर हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। पंडित दीनदयाल उपाध्याय का जन्मदिन अभी 25 सितंबर को आ रहा है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के चिंतक और संगठन का करने वाली एक महान विभूति का जन्मदिन है। तो आप स्पीच बोल सकते हैं, भाषण जब आपको जरूरत पड़े कि सुबह की हर्षित वेला पर खुशियाँ मिले अपार, सुबह की हर्षित वेला पर खुशियाँ मिले अपार, यश कीर्ति और सम्मान मिले और बढ़े सत्कार। यशस्वी पुरुषार्थी मानव के लिए तत्व दृष्टि रखने वाली महान विभूति पंडित दीनदयाल उपाध्याय के जन्म दिवस पर आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ। पंडित दीनदयाल उपाध्याय का जन्म 25 सितंबर 1916 को हुआ। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के चिंतक और संगठन का कार्य करने के साथ वे भारतीय जनसंघ के अध्यक्ष भी रहे। उन्होंने भारत की सनातन विचारधारा को युगानुकूल रूप में प्रस्तुत करते हुए कहा कि हर मानव में एक ही प्राण है, मानव मानव में भेद नहीं, मानव जाति की रक्षा और उनका हित ही प्रथम है। मेरे पावन मन मंदिर का मानव ही भगवान है, मेरे पावन मन मंदिर का मानव ही भगवान है, मानवता की आराधना मेरा लक्ष्य महान है। जो झलक हमें कोरोना की अंतर्राष्ट्रीय सभा में देखने को मिली, जिसमें माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि आर्थिक पहलू से पहले मानव के अस्तित्व को बचाएँ। वास्तव में पंडित जी जैसे युग पुरुष ही आगे ऐसे योगी तैयार करते हैं जिनके शासन करने की नीति में राष्ट्र प्रेम और मानव हित रहेगा। संसार के महान यज्ञों को साकार करता है, विषम परिस्थितियों को स्वीकार करता है। संसार के महान यज्ञों को साकार करता है, विषम परिस्थितियों को स्वीकार करता है। मानवता को अर्पित कर दिया जीवन जिसने, वही युगों युगों योगी तैयार करता है। वे एक समावेशित विचारधारा के समर्थक थे जो एक मजबूत और सशक्त भारत चाहते थे। दीनदयाल उपाध्याय जनसंघ के राष्ट्र जीवन दर्शन के निर्माता माने जाते हैं। उनका विचार था कि आर्थिक विकास का मुख्य उद्देश्य सामान्य मानव का सुख है। उपाध्याय के द्वारा निर्मित राजनीतिक जीवन दर्शन का पहला सूत्र है, भारत में रहने वाला और इसके प्रति ममत्व की भावना रखने वाला मानव समूह एक जन है। उनकी जीवन प्रणाली, कला, साहित्य, दर्शन सब भारतीय संस्कृति है। इसलिए भारतीय राष्ट्रवाद का आधार यह संस्कृति है। इस संस्कृति में निष्ठा रहे तभी भारत एकात्मक होगा।
वसुधैव कुटुंबकम भारतीय सभ्यता से प्रचलित है। इसी के अनुसार भारत में सभी धर्मों को समान अधिकार प्राप्त है। संस्कृति से किसी व्यक्ति, वर्ग, राष्ट्र आदि की वे बातें जो उसके मन, रुचि, आचार, विचार, कला, कौशल और सभ्यता की सूचक होती है पर विचार होता है। दूसरे शब्दों में कहें तो यह जीवन जीने की शैली भारत की है। मानव जाति को सर्वोपरि मानने वाले और विश्व मंच पर भारत की सनातन विचारधारा का प्रतिनिधित्व करने वाले इस महान पुरुष ने 11 फरवरी 1968 को हमें अलविदा कह दिया। आओ हम सब मिलकर उनके इस अवतार दिवस पर आज संकल्प लें कि राजनीतिक सामाजिक स्तर पर मानव की आराधना मानव हित के लिए निष्ठावान रहें। मानव मानव का भेद मिटाया है, जीवन संग्राम में समर्थ बनाया है। मानव मानव में भेद मिटाया है, जीवन संग्राम में समर्थ बनाया है। मानव का हित रहे उद्देश्य हमारा, आपने ही इस लक्ष्य को जगाया है। जय हिंद, जय भारत। तो इन्हीं शब्दों के साथ दोस्तों आपका धन्यवाद। आप भिन्न भिन्न प्रकार की तो दोस्तों इन्हीं शब्दों के साथ आप तो दोस्तों इन्हीं शब्दों के साथ आपका धन्यवाद। आप राजनीतिक भाषण सीखना चाहते हैं, मंच पर बोलना सीखना चाहते हैं, मंच संचालन मोटिवेशनल स्पीकर आप बनना चाहते हैं, दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर आप कॉन्टैक्ट करके बहुत ही आसानी से ये प्रतिभा सीख सकते हैं।